और अब सीधा आपको लखनाव लेकर चलते हैं जहाँ पर डीजीपी प्रशान कुमार प्रस कांफरेंस में क्या कुछ कह रहे सोल लते हैं शाक्ति पूर्ण, निस्पक्ष, हिंसा रहित, खथा प्रलोभन, मुक्त वातावरन में कराए गए हैं और इस बार कोई भी घटना चुनावी हिंसा से सम्मंतित नहीं हुई है ये एक जो यहां के चुनाव में लगे प्रशासन और पुलिस की जो टीम है ये उसकी प्रोफेशनलिजम को दरसाता है कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि किसी तरह की कोई घटना भी तक रिपोर्ट नहीं की गई है ये उनके निस्पक्षता का भी प्रमान है तो हमारी लगतार इसमें वो है मॉनिटरिंग चल रही है लगतार होम कंट्रोल और डीजीपी मुख्याले के द्वारा भी इसकी मॉनिट कि जाएगी हीट वेव के संबंद में जो निर्देश रासन के हैं और पुलिस विभाग के द्वारे जारी किये जा रहे हैं उसके इसमसार मतगर्ना अस्थाल पर प्रयाप पेजल की वेवस्था कराई गई है जिससे वहां किसी तर वहां डॉक्टरों की टीम भी रहेगी त उसको हम लोग उससे निप्टे अस्थानिय अभिसूचना इकाई भी हमारी एक्टिवेटेड है हमारे पास इस तरह के बुक्ता प्रमान है जिससे कहा जा सकता है कि कुछ व्यक्ति वहां भारी संख्या में लोगों के पहुंचने के अपील कर रहे हैं ऐसे किसी भी चीज से वो लोग विरत रहें वरना कठोर से कठोर कारवाई की जाएगी शांती व्यवस्था और कानून व्यवस्था बनाए रखनी की जिम्मेदारी अस्थानिय पुलिस की है और कोई भी व्यक्ति जो कानून व्यवस्था गडबर करने का प्रयास करेगा उससे बहुत सक्ति से निप्टा जाएगा और समय आने पे उसका उन व्यक्तियों के नाम भी हम आपके साथ शेयर करेंगे पूरी मतगन्ना को सक्षो संपन कराय जाने के लिए SP और अडिशनल SP की अगर देखें तो 160 व्यक्ति लगे हैं केवल मतगन्ना के लिए और पुलिस उपाधिक्चक 476 निरिक्षक 2248 उप निरिक्षक 12883 मुख्य आरक्षी 20876 आरक्षी 50,697 खोंगार्ड 6149 तथा CAPF की 145 कंपनी तथा PAC की 102 कंपनी का वेवस्थापन इस दवरान केवल मतगन्ना के लिए किया गया है अन्य जो फोर्स है वो पूरे जन्पद में शांती व्यवस्था बनाए रखने के लिए उप्योग में लाया जाएगा 2022 के विदानसभा चुनाओं के मतगन्ना के पहले भी कुछ लोगों ने शांती व्यवस्था भंग करने की कोशिश की थी उस पर किस तरह की कारवाई की गए थी यह सभी को विदित है मतगन्ना पूरी तरीके से माननिये निर्वाचन आयोग के निर्दोर्शों के अनुरूप ही कराई जा रही है प्रेक्षगण मौके पे हर एक मतगन्ना अस्थाल पे स्वैम मौजूद रहेंगे और समय समय पे पारदर्श्टा भरत्ते हुए जो आयोग के निर्देश है प्रेस के माध्यम से तथा उनके अपने बुलेटिन, मतगन्ना या परिनाम के बारे में जारी किये जाएंगे नन्यवाद हमारी मैंने जैसा पताया कि हमारे पास इस बात के वुक्ता प्रमाने हम सभी पहलूओं पे नजर रख रहे हैं और किसी भी हालत में शांतिवस्था बिगड़ने नहीं देंगे और इसके बारे में आपने देखा भी होगा कि राज्य सरकार के द्वारा ऐसे परक्रणों में कितनी कठोर कारवाई की जाएंगे यह एक सामान में प्रक्रिया होती है संभी दनशीलता का अंकलन करते हुए जो यहां के अभी सुचना आती है उस हिसाब से हम करते करते हैं कहीं पर कारण की संभी दनशीलता बढ़ जाती है कहीं जिले के कारण बढ़ जाती है कभी पास हिस्ट्री के इसाब से कोई एक रैटिरिया ने इसके इसाब से नंबर आपको बता दे लेकिन हमारा व्यवस्थापन पुखता है और हम पूरी तरीके से सक्षल करना संपन करें